जी श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। मेरा नाम कृष्णपाल राठौर है और आप MHARO RAJGARH का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। सबसे पहले चैनल के दर्शकों से हाथ जोड़कर माफ़ी मांगना चाहता हूं, इसलिए क्योंकि आप हमारा चैनल देखते हैं और आपको ये खबर सुनकर बड़ा दुखी महसूस होगा। सर, हमेशा इस जबान ने पंडित प्रदीप मिश्रा और कुबेरेश्वर धाम की बड़ाई की है, लेकिन आज पहला दिन है जब कुबेरेश्वर धाम में हमें कमी देखने को मिली है। कुबेर भंडारी की शायद यही इच्छा होगी, लेकिन पंडित प्रदीप जी मिश्रा के आश्रम में जो आज हुआ है वो वाकई में शर्मनाक है, वो वाकई में प्रशासन पर भी सवाल उठाता है। हम इस कमरे में बैठकर, चार दीवारी में बैठकर ये बात आपको इसलिए बता रहे हैं क्योंकि वाकई में कुबेरेश्वर धाम में आज कुछ अच्छा नहीं हुआ। कुछ अच्छा इसलिए नहीं हुआ सर क्योंकि तीन हजार भक्त घायल हुए हैं, बेहोश हुए हैं। उनको बेहोशी की हालत में जिला अस्पताल में भर्ती किया गया है और बेहोश इसलिए हुए हैं क्योंकि कुबेरेश्वर धाम में छाया की व्यवस्था नहीं की गई थी, छांव की व्यवस्था बिल्कुल नहीं थी। नौ नौ घंटे लोग लाइन में खड़े रहे रुद्राक्ष के इंतजार में। कुछ देर के लिए रुद्राक्ष महोत्सव को स्थगित भी किया गया, लेकिन हमने जैसा कि वीडियो के टाइटल में बोला है कि अगर जान प्यारी है तो कुबेरेश्वर धाम में अभी मत आइएगा। बिल्कुल हम आपसे हाथ जोड़ के निवेदन भी कर रहे थे इतने दिनों से कि आप कुबेरेश्वर धाम में जरूर आइएगा और पूरा सीहोर आपका इंतजार कर रहा है, हमने ये भी बोला है। लेकिन हम आपसे अब हाथ जोड़कर ये भी बोलते हैं कि कुबेरेश्वर धाम में मत आइएगा यदि आपकी जान प्यारी है, क्योंकि इसमें दो तीन लोगों की जान भी जा चुकी है, मौत भी हो चुकी है। रुद्राक्ष महोत्सव का पहला दिन दस लाख लोग सीहोर में आते हैं और उन दस लाख लोगों के लिए प्रशासन की उचित व्यवस्था ना होना यह अपने आप में एक बड़ा सवाल खड़ा करता है। और ये सवाल हम पूछेंगे सर, आप लोगों के लिए पूछेंगे, इसलिए पूछेंगे क्योंकि ये सीहोर के प्रशासन और मध्य प्रदेश के प्रशासन की एक बड़ी नाकामी है। ये नाकामी है कुबेरेश्वर के जो कुबेरेश्वर धाम की जो पंडित प्रदीप जी मिश्रा की जो समिति है उनकी नाकामी है sir. Pandit Pradeep ji Mishra press conference करते रहते हैं, उन्होंने तमाम सारी जिम्मेदारियां भी ली थी, लोगों के भरोसे पर यह भरोसा जताया था कि सभी लोगों की व्यवस्था हो जाएगी, भोलेनाथ सभी लोगों की व्यवस्था कर देगा। बिल्कुल सही बात है सर, प्रभु के भरोसे रहना भी चाहिए, लेकिन उन तीन लोगों की जो जान गई है उनका जिम्मेदार कौन है? जो दस लाख लोग इकट्ठा हुए उनकी व्यवस्था ना हो पाना, उनका जिम्मेदार कौन है? आपने इतना बड़ा ओहदा कर लिया है पंडित प्रदीप जी मिश्रा, अपनी टीम को थोड़ा ठीक कीजिए। सबसे बड़ी बात यह है कि पंडित प्रदीप जी मिश्रा की टीम ठीक नहीं है।
यानी कि उनको और मजबूत टीम की आवश्यकता है। इस बात को नोट करके रख लेना चाहिए पंडित प्रदीप जी मिश्रा को, और इसके जिम्मेदार पंडित प्रदीप जी मिश्रा खुद है, क्योंकि उन्होंने अपने रिश्तेदारों को भर के रखा है अपनी टीम में, चाहे वो डिजिटल टीम हो, चाहे वो सोशल मीडिया की टीम हो, चाहे वो मीडिया की टीम हो, चाहे वो व्यवस्था की टीम हो, सभी टीमों में अपने रिश्तेदारों को भर के रखा है इन्होंने। और ये व्यवस्था जो बिगड़ी है ना आज, इसकी जिम्मेदार पंडित प्रदीप जी मिश्रा खुद है। हम हमेशा महाराज जी की तारीफ करते हैं, हम हमेशा महाराज जी के सपोर्ट में खड़े रहते हैं, कोई दिक्कत नहीं है सर। भंडारी के, कुबेर भंडारी के भक्त हैं, भोलेनाथ के भक्त हैं, लाखों लोगों, करोड़ों लोगों को उन्होंने भगवान भोलेनाथ के नाम पर जोड़ा है, इसलिए इस नाते से हम उनका सपोर्ट करते हैं। लेकिन आज तीन लोगों की मृत्यु हो जाती है, तीन हजार लोग अस्पताल में भर्ती हो जाते हैं, उसका जिम्मेदार कौन है सर? उसका जवाब कौन देगा? पंडित प्रदीप जी मिश्रा को देना पड़ेगा मीडिया के सामने आके जवाब। और हम जैसे मीडिया कर्मी जो हमेशा कुबेर भंडारी की तारीफें दिखाते रहते हैं चैनल पर, आज थोड़ा सा दुख हुआ सर, इसलिए हुआ क्योंकि तीन लोगों की मौत हो जाती है कुबेरेश्वर धाम पर, और ये तीन लोगों का आंकड़ा और बढ़ सकता है सर। हम नहीं चाहते हैं कि ये आंकड़ा बढ़े, ना ही किसी भक्त को चाहना चाहिए, लेकिन यदि आपको अपनी जान प्यारी है तो अभी कुबेरेश्वर धाम में मत आइएगा। साफ इनकार है। ये वो आदमी बोल रहा है, ये वो चेहरा बोल रहा है जो हमेशा आपसे हाथ जोड़कर कैमरे के सामने बोलता था कि आप कुबेरेश्वर धाम में आइए, रुद्राक्ष ले जाइए, लोग अफवाह फैला रहे हैं, पूरी व्यवस्था हो चुकी है। लेकिन आज ये आदमी कैमरे के सामने ये बोल रहा है आपसे कि आपकी जान प्यारी है तो कुबेरेश्वर धाम में मत आइएगा, बिल्कुल मत आइएगा, अभी मत आइएगा सर, दर्शन करने आइएगा बाद में, कोई दिक्कत नहीं है। अभी इतनी ज़्यादा भीड़ है वहाँ पर कि पैर रखने की जगह नहीं है। बारह बारह किलोमीटर से, अभी एक वीडियो देख रहा था, बारह बारह किलोमीटर से लोग आ रहे हैं। बूढ़ी अम्मा एक चलकर आ रही है रुद्राक्ष लेने के लिए, इस उम्मीद में कि रुद्राक्ष उन्हें मिल जाएगा। क्या गारंटी है सर, बारह किलोमीटर पैदल गर्मी में पहुंचकर वो अम्मा वहां पर पहुंच जाएगी, रुद्राक्ष उन्हें मिल जाएगा, क्या गारंटी है इस बात की? तो ये तमाम सारी चीजें हैं, व्यवस्था गड़बड़ा गई है, पिछले साल से ज़्यादा गड़बड़ा गई है। पिछले साल तो चलो ठीक है, रूद्राक्ष महोत्सव को अभी स्थगित कर देना चाहिए, मैं तो ये बोलता हूँ। बाकी हम ये चाहते हैं कि आप हमारा चैनल देखते हैं, इसलिए आपको रियल अपडेट दी जाए, और ये रियल अपडेट है सर, रियल फीडबैक है आपके और आपके परिवार के लिए। ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण था, इसलिए हमने इस वीडियो को बनाया है।
हमने इसलिए बनाया है ताकि इस वीडियो को देखकर आप और आपका परिवार थोड़ा सतर्क हो जाए, थोड़ा सा भक्ति से के मूड से हटकर, थोड़ा सा इमोशनल मूड से हटकर थोड़ा सा सोचे अपने परिवार के बारे में कि 12 किलोमीटर यदि आपके परिवार के किसी सदस्य को पैदल चलना पड़े तो ये प्रशासन की नाकामी है, ये नाकामी है पंडित प्रदीप जी मिश्रा की समिति की, ये नाकामी है पंडित प्रदीप मिश्रा खुद की। इनकी जिम्मेदारी इनको लेना चाहिए, पल पलड़ा जो है नहीं झाड़ना चाहिए। सीहोर में 10 लाख लोग इकट्ठा हुए, काफ़ी नाम कमाया पंडित प्रदीप जी मिश्रा ने, लाखों यूट्यूब चैनल के सब्सक्राइबर उनके हैं, बिल्कुल हम मानते हैं। हम ये भी मानते हैं कि पंडित प्रदीप जी मिश्रा ने अच्छी खासी व्यवस्था करने की कोशिश भी की थी। हम ये भी मानते हैं सर कि एक आदमी सब कुछ नहीं संभाल सकता, पूरा सीहोर उसमें जुटा हुआ था, प्रशासन जुटा हुआ था, मध्य प्रदेश के लोग जुटे हुए थे, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान खुद इस रूद्राक्ष महोत्सव की अगवानी कर रहे थे, लेकिन थोड़ी और बेहतर व्यवस्था हो सकती थी। मध्य प्रदेश का इतना बड़ा नाम मध्य प्रदेश की राजनीति में बहुत काम आएंगे धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री और पंडित प्रदीप मिश्रा, लेकिन इन्होंने इनके कार्यक्रम बिगाड़े हैं तो काम मत आइएगा पंडित प्रदीप जी मिश्रा, आपकी आपसे भी अपील है। और अंत में बस एक ही बात कहना चाहता हूं, सब बातें दरकिनार कीजिए। अभी यदि आपका प्लान है, यदि आप ट्रेन में बैठे तो आपका स्वागत है, आप आइए, दर्शन कीजिए, रुद्राक्ष मिलता है तो लीजिए, नहीं मिलता है तो जय हिंद जय भारत कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर रुद्राक्ष के मूड से यदि आप तारीख बदल कर आने का प्लान कर रहे हैं तो रोक दीजिए, भगवान के लिए मत आइए, हाथ जोड़कर निवेदन है, मत आइए, व्यवस्था उस तरह की नहीं हो पाई है। कुल मिला के बात यह है कि प्रशासन भी जीरो है और पंडित प्रदीप जी मिश्रा के जो समिति के जो सदस्य है वो भी जीरो हैं। सब भगवान के भरोसे था, भगवान के भरोसे यदि आपकी जान रखकर आप आना चाहते हैं तो बिल्कुल आइए, सीहोर में आपका स्वागत है। बस इतना ही कहना चाहते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चैनल यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिएगा, आपके सपोर्ट की बेहद ज़रूरत है। रियल फीडबैक हम इस चैनल के जरिए आपको देते हैं। पंडित प्रदीप जी मिश्रा से जुड़े हुए हर एक फीडबैक, कुबेरेश्वर धाम से जुड़े हुए हर एक फीडबैक आपको देते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।